हेलो दोस्तों, welcome to my channel pointourclasses। तो यहाँ पे हम आज फर्स्ट बुक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है Childhood and Growing Up। इसकी पहली यूनिट का नाम देख सकते हैं आप। इसके बीच में पहला टॉपिक होगा अपना जन्म, शैशवावस्था और बाल्यावस्था। तो आज हम आज अपने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करने वाले हैं। तो इसके बीच में अपने साथ के साथ लेसन भी पढ़ाएंगे और साथ के साथ ही आपको क्वेश्चंस भी बताते चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये बताना चाहिए कि जो शैशवावस्था का समय वो कितने से कितने के बीच होता है। जीरो से दो वर्ष तक को शैशवावस्था का काल माना जाता है। उसके बाद में बाल्यावस्था का काल होता है दो से ग्यारह वर्ष तक का। किशोरावस्था का होता है बारह से उन्नीस वर्ष का और प्रौढ़ावस्था का काल होता है उन्नीस वर्ष से अधिक का। तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के अंदर इनमें से किसी भी एक अवस्था के बारे में पूछा जा सकता है कि ये अवस्था कितने से लेकर कितने वर्ष तक की होती है। उसके बाद में सबसे पहले आता है शैशवावस्था। तो शैशवावस्था को इन्फेंट एज के नाम से जाना जाता है। इन्फेंट जो है वो कौन सी भाषा का शब्द है? तो लेटिन भाषा का। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि इन्फेंट कौन सी भाषा का शब्द है, तो लेटिन भाषा का। इन्फेंट का अर्थ क्या होता है? इन का अर्थ होता है नहीं और फेरी का अर्थ होता है बोलना, ठीक है। तो ये इन फेरी से मिलकर बना है। तो अगर पूछ ले कि इन्फेंट किन दो शब्दों से मिलकर बना है, इन प्लस फेरी या इन प्लस फेंट, इन प्लस और कोई दे दे, तो इस तरीके से आपको बताना चाहिए इन प्लस फेरी के, इन प्लस फेरी से मिलकर बना है। और यह जन्म से दो वर्ष तक का होता है, ये भी आपको बता दिया है। उसके बाद में अब आ जाता है कि शारीरिक विकास तीव्र गति से होता है, निम्न गति से होता है या औसत गति से होता है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो शैशवावस्था के अंदर जो बालक का विकास होता है, शारीरिक विकास, वो बहुत ही तीव्र गति से होता है। इसके बीच में सिर की लंबाई कुल शरीर के लगभग एक चौथाई होती है। तो आपको ये भी बताना चाहिए कि स्टार्टिंग में सिर का भार कितना होता है, सिर की जो लंबाई है वो कुल शरीर की लंबाई के एक चौथाई होती है, ठीक है। तो ये भी बताना चाहिए आपको। इसमें हड्डियाँ लचीली कोमल, ये तो नॉर्मल सी बात है, आपको पता ही होगी। उसके बाद में छोटे होते हैं जब बच्चा, तो उसकी जो दांत होते हैं वो दूध के दांत, यहाँ पे बताया गया है जन्म के समय शिशु के दूध के दांत नहीं होते हैं। जन्म के समय दांत नहीं होते हैं, फिर धीरे धीरे दूध के दांत निकलते हैं छठे से सातवें माह के अंदर। और पूछ ले कि बाल्यावस्था शैशवावस्था के अंदर बालक के दूध के दांत होते हैं तो होते हैं, छः से सातवें महीने के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में भाषा का विकास, इसके बीच में क्या है, हाव भाव प्रदर्शित करने लगता है, बट जो बोलना प्रारंभ करता है वो दो वर्ष की आयु तक के बालक का शब्दकोश दो सौ से तीन सौ शब्द हो जाता है। एक साल के अंदर वो कुछ शब्द सीख लेता है, इसके बारे में भी आपको बताएंगे कि कितने शब्द सीख लेता है। वैसे आपको बस ये याद रखना है कि दो वर्ष की आयु तक बालक का जो शब्दकोश है वो दो सौ से तीन सौ शब्द के बीच में हो जाता है। इसके बीच में संवेगात्मक विकास, मतलब कि कौन कौन से संवेग प्रकट करने लगता है, भय, क्रोध, प्रेम, पीड़ा, ये चार संवेग प्रकट करता है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि शैशवावस्था के समय बच्चा कौन से संवेग प्रकट करना शुरू कर देता है, ठीक है। उसके बाद में सामाजिक विकास में ये माता पिता के साथ रहता है और परिचितों के साथ ही रहना पसंद करता है, ये तो नॉर्मल सी बात है। इसके बाद में इसमें कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे ये टॉपिक्स छोड़ दो। उसके बाद में अभ्यास के प्रश्न है ऐसे कि सामान्य रूप से मानव विकास को डैश अवस्थाओं में बांटा जा सकता है। मानव का विकास जो है या उसकी जो अवस्थाएँ हैं वो चार अवस्थाएँ हैं। शैशवावस्था बालक के डैश कहलाती है। तो इन सब के आपको उत्तर ऊपर से जितना भी मैंने पढ़ के बताया तो उसके क्वेश्चंस ये बनेंगे। अभ्यास प्रश्नों के बीच वाले ये क्वेश्चंस आपको देखते रहने हैं और वहीं से आपको पता लगेगा। इन्फेंट जो है लैटिन भाषा का शब्द है, इन प्लस फेरी से मिलकर बना है। बारह वर्ष की आयु से लेकर उन्नीस वर्ष की आयु का काल प्रौढ़ावस्था कहलाता है। दो वर्ष की आयु तक के बालक का शब्दकोश दो सौ तीन सौ शब्द होता है। तो ये शैशवावस्था बालक के डैश कहलाती है, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। अब आती है बाल्यावस्था। तो अपने सबसे पहले बाल्यावस्था को दो भागों में बांटा है। अगर आज बाल्यावस्था को कितने भागों में बांटा है तो दो भागों में, दो से छः वाले को प्रारंभिक बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था छः से ग्यारह वर्ष वाले को। उसके बाद में मनोवैज्ञानिकों के द्वारा इसे प्राक टोली अवस्था के नाम से भी पुकारा जाता है। प्राक टोली का मतलब है टोली की अवस्था से पहले की अवस्था, ठीक है। तो इसके बीच में कुछ परिवर्तन आने लग जाता है, जैसे शरीर के आकार में परिवर्तन आना, वजन में परिवर्तन आना, तो ये सारी की सारी जितनी विशेषताएं हैं ये परिवर्तन आने लग जाती हैं। इस अवस्था में बालक अभ्यास द्वारा शब्दों का उच्चारण करना, शब्दावली बनाना, वाक्य बोल बनाकर बोलना सीख जाता है। उसके बाद संवेगी विकास एक सामान्य वयस्क के रूप में देखने को मिलते हैं, इसमें सारे संवेगों का विकास हो जाता है, ठीक है। तो ये बच्चा बताने लग जाता है कि मेरी पेंसिल ख़राब है, ड्रेस पुरानी हो गई है, तो ये मतलब कि उसकी स्मृति तेज होता तेज हो जाती है थोड़ी बहुत। उसमें लड़ाई झगड़ा करना, दूसरों को चिढ़ाना, दूसरों को डराना, ये सारे के सारे व्यवहार भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जैसे और देखिए बालक के जीवन में मृत्यु के प्रत्यय का विकास हो जाता है, किंतु यह प्रत्यय अस्पष्ट होता है। बालक इस अवस्था में निर्जीव वस्तुओं को जैसे खिलौना चलता हुआ पंखा, चलती हुई कार को जीवित समझने लगता है। मतलब कि इसके बीच में क्या होता है, जीववाद होता है। मतलब कि ये कोई भी चीज़ को ऐसे समझता है, ये भी सांस लेती है, ये भी चलती है, हम चल रहे हैं तो पेड़ भी हमारे साथ साथ चल रहे हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद में आते हैं उत्तर बाल्यावस्था, तो ये है छः से बारह वर्ष की। इसको हम क्या कहते हैं, टोली की अवस्था भी कहते हैं, क्योंकि इसके बीच में स्कूल के अंदर जाने लग जाता है बच्चा, ठीक है। इसमें दो से तीन इंच की वार्षिक वृद्धि हो जाती है शरीर के अंदर। बच्चे का वजन है वो तीन से पाँच पाउंड तक का हो जाता है। ये क्वेश्चन बनने के चांसेस है कि कितने पाउंड का वजन हो जाता है उत्तर बाल्यावस्था में, उत्तर बाल्यावस्था का टाइम पीरियड कितना, कितने से लेकर कितने बजे के बीच में होता है, कितने वर्ष तक का होता है, ठीक है। इसके बीच में सारे संवेगी विकास हो जाता है, सामाजिक विकास इसमें हो जाता है, टोली बनाने लग जाता है, किसी कार्य के अंदर भाग लेने लग जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसके बीच में। उसके बाद में पियाजे के अनुसार इस अवस्था में बालक चिंतन के मूर्त प्रचलन की अवस्था में होता है। इस अवस्था में बालक पहले सीखे गए संप्रदाय को और अधिक मजबूत और मूर्त बना लेता है। इसे मूर्त संक्रियात्मक अवस्था भी कहा जाता है, जिसके बीच में क्या है, बच्चा कोई भी मूर्त चीज़ को देखकर उसके उसका यूज़ समझने लग जाता है, ठीक है। जैसे कि इसके बीच में लिखा है, इस अवस्था में बालक जो भी स्कूल में सीखते हैं, जो भी अनुभव करते हैं, रेडियो सुनते हैं, अखबार, चलचित्र देखते हैं, फिर नए ढंग से इसका अर्थ निकालना शुरू कर देते हैं। उसके बाद में कुछ अभ्यास प्रश्न है, जैसे कि प्रारंभिक बाल्यावस्था डैश की आयु से लेकर डैश तक चलती है। जैसे कि मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, प्रारंभिक बाल्यावस्था की एज का जो टाइम है वो दो से लेकर पाँच वर्ष तक होता है या छः वर्ष तक होता है, ये हो जाएगा। मनोवैज्ञानिकों के द्वारा दो से पाँच वर्ष तक का है, फिर छः से बारह का उत्तर बाल्यावस्था है। मनोवैज्ञानिकों के द्वारा डैश को प्राक्टोली अवस्था के नाम से जाना जाता है, तो बाल्यावस्था को या प्रारंभिक बाल्यावस्था को। बाल्यावस्था को दो भागों में विभाजित किया गया है, यस। उत्तर बाल्यावस्था दो वर्ष से लेकर छः वर्ष तक की होती है, तो असत्य है क्योंकि दो वर्ष से लेकर पाँच वर्ष तक की होती है। उत्तर बाल्यावस्था पूछा है ना, तो उत्तर बाल्यावस्था ये गलत है क्योंकि उत्तर बाल्यावस्था आपकी छः से बारह वर्ष के बीच में होती है। बाल्यावस्था बालक के निर्माण का काल कहलाता है, तो ये आपने लाइन नहीं पढ़ी है, वैसे ये सही है क्योंकि जितना भी सीखना होता है बच्चे को वो पाँच वर्ष की उम्र तक या छः वर्ष की उम्र तक सीख जाता है। ये एक डेफिनेशन भी है, ये आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद में है बाल्यावस्था का प्रत्यय, तो कई परिभाषाएं दी गई हैं, उन परिभाषाओं को थोड़ा बहुत देख लेना, बाकी परिभाषाएं इतनी पेपर के अंदर नहीं पूछी जाती हैं। उसके बाद में जैसे कि हम आगे चलते हैं, अभ्यास प्रश्न विकास की डैश और डैश के बीच की जो अवस्था होती है वो बाल्यावस्था कहलाती है। विकास की डैश और डैश के बीच की अवस्था, मतलब बाल्यावस्था से पहले क्या आता है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था के बाद क्या आता है, किशोरावस्था, तो ये आपको बताना चाहिए। उसके बाद बाल्यावस्था की प्राचीन सांस्कृतिक परंपरा के अनुसार बाल्यावस्था डैश की आयु से आरंभ होकर डैश की आयु तक मानी जाती है, तो ये दो से लेकर बारह तक की आयु के बीच में मानी जाती है। तो उसके बाद में आ जाता है विभिन्न सामाजिक वास्तविक, यहाँ पे क्वेश्चन बनने के चांसेस नहीं है, इसको छोड़ दिया जाए, यहाँ से इतने टॉपिक नहीं बनेंगे। इसमें बस आपको ये बताना चाहिए विकलांग बालक कौन से होते हैं, मानसिक रूप से मंद बालक, दृष्टि दोष से ग्रसित बालक कौन से होते हैं, भाषा दोष। चलो ये मैं आपको थोड़ा थोड़ा बता ही देता हूँ, बाई चांस अगर पेपर के अंदर पूछ लें तो किन में से कौन से ऐसे बालक है जिसको पढ़ाया जा सकता है, किसको नहीं पढ़ाया जा सकता, तो वो भी आपको बता देते हैं। तो इसके बीच में सबसे पहले है लिंग दृष्टिकोण, मतलब कि बालक बालिकाओं में भेद करने लग जाती है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में निरंतर आता रहता है। पहले के लोग क्या करते थे कि पुरुष को ही पढ़ाना है, स्त्रियों को नहीं पढ़ाना है, वो सारी की सारी चीज़ें आपको पहले की पता होंगी। बालिकाओं को ये जन्म को बोझ माना जाता था, बालिकाओं को गर्भ में ही मार दिया जाता था, वो सारी की सारी इसके बीच में कहानी है, आप देख सकते हैं। उसके बाद में आता है विकलांग बालक। विकलांग बालक जो है इस श्रेणी के अंदर मानसिक रूप से मंद बालक, मतलब कि जिनकी बुद्धि कमज़ोर होती है, दृष्टि दोष से ग्रसित बालक जिनको दिखाई कम देता है, दिखाई देता ही नहीं है, भाषा दोष से ग्रसित बालक मतलब कि जिसको बोलने में दिक्कत आती है, श्रवण संबंधी दोष मतलब जिसको सुनने में दिक्कत आती है, तो ये सारे के सारों को बच्चों को विकलांग बालक कहा जाता है और इनका मजाक भी उड़ाया जाता है, जिसके कारण उनके अंदर हीन भावना भर जाती है और ये पढ़ नहीं पाते हैं। मानसिक रूप से मंद बालक कौन से होते हैं? इनका कद कभी छो कईयों का छोटा होता है, कईयों का बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। इनके संवेगात्मक जो विकास होता है वो भी अलग तरीके से होता है, मतलब कि सही ढंग से नहीं हो पाता है। दृष्टि दोष से ग्रसित बालक जो है उनको दो भागों में रखा गया है, अंधे बालक, न्यून दृष्टि वाले बालक। अंधे बालक तो जन्म से ही अंधे होते हैं, किंतु और या जन्म के किसी बीमारी या दुर्घटना के कारण वह अंधेपन का शिकार हो जाते हैं। दृष्टि दोष से ग्रसित बालक जिसके बीच में जिसको अंधे बालकों को विशेष पद्धति द्वारा ही पढ़ाया लिखाया जा सकता है। दृष्टि दोष के अंदर यह होता है कि जिसको बाद में दिखाई देना कम हो जाए या बाद में जीरो नंबर हो जाए या बाद में नज़र चल जाए, वो सारी चीज़ें आती हैं। भाषा दोष का मतलब यह है कि जिसको बोलने में दिक्कत आती है, हकलाता है, गूंगा है, ठीक है, ये सारी सारी चीज़ें आती है। श्रवण दोष में सुनाई नहीं देता है, कानों के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये कुछ अभ्यास प्रश्न है। अब मैं कल से आपके लिए जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं इनको अलग से लेके आऊँगा और वही आपको दिखाएंगे और उन्हीं के क्वेश्चन को आपने उत्तर में बताना है। मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन बता दूंगा कि इनके ये ये क्वेश्चन बनते हैं, आप इनके आंसर बताएं। अगर आपको नहीं आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि कौन से क्वेश्चन का उत्तर आपको नहीं आता है, या आपने यही तरीका रखें, पहले टॉपिक को पढ़ें उसके बाद में अभ्यास क्वेश्चन करें। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको बतानी है कमेंट सेक्शन के अंदर। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। Thank you.